Hello everyone, this is amanpreet singh and you are watching TEKNOISTIX. इस लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा कि कैसे हम एक सिंगल ट्रांजिस्टर की हेल्प से एक एम्पलीफायर डिज़ाइन कर सकते हैं। हम लोगों ने उस सर्किट को डिज़ाइन किया, इम्प्लीमेंट किया और उसके आउटपुट प्रैक्टिकली हमने चेक करी। उम्मीद है गाइस वो वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आप वहाँ से देख सकते हैं या फिर आप इस आई बटन पे भी क्लिक कर सकते हैं। गाइस आज का जो हमारा वीडियो है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और ट्रेंडिंग टॉपिक के ऊपर होने वाला है। आज हम डिस्कस करेंगे wireless power transmission के बारे में। होप सो आप लोगों ने यूट्यूब के ऊपर और बहुत सारी वीडियोस इस टॉपिक के ऊपर देखी होंगी जिसमें wireless power transmission को एक्सप्लेन किया गया होगा, बट स्टिल ये वीडियो आज उनसे कुछ डिफरेंट होने वाला है। आज इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली उसके कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे कि वो कैसे वर्क करते हैं, उनके सर्किट डिज़ाइन करेंगे और उसको इम्प्लीमेंट करके देखेंगे कि एक्चुअल में वो कॉन्सेप्ट वैसे ही वर्क करता है या फिर नहीं। तो उम्मीद है गाइस ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप पहली बार इस चैनल के ऊपर आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मैं हर हफ्ते ऐसी ही नई नई वीडियोस लेके आता रहूँ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। इस wireless power transmission सिस्टम बनाने के लिए जिस कॉन्सेप्ट का हम इस्तेमाल करेंगे उसे बोलते हैं electromagnetic induction. Electromagnetic induction क्या होता है? लेट्स सपोज हमारे पास कोई एक कंडक्टर मटेरियल है या फिर आप कह सकते हैं एक कंडक्टर वायर है। इस कंडक्टर के बीच में से जब इलेक्ट्रिकल करंट फ्लो होगा, मींस अगर हम यहाँ पे एक बैटरी लें, यहाँ पे हमारे पास एक बैटरी है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। अगर हम इस बैटरी को इस कंडक्टर के साथ कनेक्ट करें, दैट मीन्स अगर हम यहाँ से इसको कनेक्ट करें तो इस कंडक्टर में से जो करंट पास होगा वो एक मैग्नेटिक फील्ड को इंड्यूस करेगा, सकते हैं एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड को इंड्यूस करेगा। और वो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो बेसिकली सर्कुलर मोशन में होगा, यानी कि इस तरीके से।
इस वायर के आसपास में एक सर्कुलर मोशन में मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगा। अब जो wireless power transmission होती है वो इस मैग्नेटिक फील्ड के साथ होता है। यहाँ पे एक मैग्नेटिक फील्ड है, इसका कुछ एरिया है। जब एक दूसरा कॉयल या फिर आप कंडक्टर कह सकते हैं, जब इस मैग्नेटिक फील्ड के कांटेक्ट में आता है तो इस मैग्नेटिक फील्ड में जो एनर्जी रनिंग कंडीशन में होती है वो उस कंडक्टर में ट्रांसफ़र होनी शुरू हो जाती है। ये तो हमने एक स्ट्रेट कंडक्टर लिया था, और अगर हम इस वायर से या इस कंडक्टर से कुछ सर्कुलर मोशन में स्ट्रक्चर बना दें, लाइक हमने एक वायर ली, उसको हमने इस तरीके से वाइंड कर दिया, हमने वाइंड कर लिया। अब यहाँ पे अगर हम पावर देंगे इस पॉइंट से, तो इसके बीच में जो मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस होगा उसकी जो डायरेक्शन होगी वो कुछ इस तरीके की होगी। तो मतलब कि ये हर डायरेक्शन से जाके सेंटर में इकट्ठा हो रहा है, कुछ इस तरीके से। यानी कि ये जो बीच का एरिया है इसमें सबसे ज़्यादा आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा। तो इलेक्ट पावर ट्रांसमिशन सिस्टम में हम इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हैं। हम ऐसी ही कॉइल्स बनाते हैं, सर्कुलर कॉइल्स होती हैं जिनमें जो मैग्नेटिक फील्ड होता है एक पॉइंट के ऊपर फोकस हो जाता है, और जब एक दूसरी कॉइल जो कि सेम फ्रिक्वेंसी पे वर्क करती है जब इसके कांटेक्ट में आती है तो इसकी जो एनर्जी है वो दूसरी कॉइल में ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए एक बेसिक सा सर्किट बनेगा जिसको हम बनाएंगे, उसके बाद इसको हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे कि कैसा होता है। Wireless power transmission सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले तो हमारे पास दो कॉइल्स की ज़रूरत पड़ेगी, एक हमारी ट्रांसमीटर कॉइल और एक हमारी रिसीवर कॉइल। तो दोनों कॉइल्स में कोई छोटा सा डिफरेंस रहेगा। जो हमारी ट्रांसमीटर कॉइल होगी वो सेंटर टैप्ड होगी और जो रिसीवर कॉइल होगी वो एक नॉर्मल कॉइल होगी। तो इनमें डिफरेंस क्या है चलिए बनाते वक्त देखते हैं। जो हमारी ट्रांसमीटर कॉइल है उसमें हम वायर लेंगे, उसको वाइंड करना स्टार्ट करेंगे। कुछ सर्टन टर्न्स के बाद हम उसमें से एक लूप बाहर निकाल लेंगे और उसके बाद दोबारा उसको टर्न करना शुरू करेंगे। जितने टर्न्स लूप से पहले हमने लिए थे उतने ही टर्न्स लूप के बाद भी आएंगे। यानी कि फॉर सपोज अगर हमने दस टर्न्स लिए थे लूप बनाने से पहले तो लूप के बाद भी हम दस टर्न्स ही लेंगे। इसीलिए इसको सेंटर टैप बोलते हैं क्योंकि ये जो लूप है बिल्कुल इसके सेंटर से निकला होता है। तो हमारे पास ये जो कॉयल होगी ये थ्री टर्मिनल कॉयल बन जाएगी।
और इसके अलावा जो दूसरी कॉइल हमें चाहिए वो है रिसीवर कॉइल। जो रिसीवर कॉइल है वो सेंटर टैप नहीं होगी, वो एक नॉर्मल कॉइल होगी। उसके जो नंबर ऑफ़ टर्न्स होंगे, ट्रांसमीटर कॉइल की जो नंबर ऑफ़ टर्न्स थे उसके इक्वल होंगे, यानी कि 10 प्लस 10, अगर यहाँ पे 20 टर्न्स थे तो यहाँ पे भी 20 टर्न्स होंगे। और जो वायर यूज़ होगी दोनों कॉइल्स बनाने में वो बिल्कुल सेम यूज़ होगी। अगर आपने ट्रांसमीटर कॉइल बनाने के लिए 20 A W G wire use करी है तो यहाँ पे भी आप 20 ए डब्ल्यू जी वायर ही यूज़ करेंगे। तो ये हमारा बेसिक कंपोनेंट, जो सबसे मेन कंपोनेंट हमारा आ गया है, कॉइल्स, ये हमने बना ली है। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ हमें चाहिए इस सर्किट के लिए, हमें रिक्वायरमेंट होगी एक एन पी एन ट्रांजिस्टर की। जो एन पी एन ट्रांजिस्टर यहाँ पे हम लगा लेते हैं एक, ये एक एन पी एन ट्रांजिस्टर आ गया है, जिसमें हमारे पास ये एमीटर है, ये बेस है और ये कलेक्टर है। तीन टर्मिनल्स आ गए हैं हमारे पास। इसके अलावा हमें एक चाहिए होगा एक पावर सोर्स, तो हमें एक बैटरी चाहिए होगी, तो मैं यहाँ पे एक बैटरी लगा लेता हूँ। तो बैटरी का ये पॉजिटिव है और ये ग्राउंड है। इसी पावर सोर्स से पावर लेके बाकी सारे सर्किट में ट्रांसफ़र होगी। तो चलिए इन कंपोनेंट को आपस में कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो जो हमारा ट्रांजिस्टर का एक कलेक्टर टर्मिनल है, ये कॉयल के एक टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। कॉयल का एक टर्मिनल हमने कलेक्टर के साथ कनेक्ट कर दिया और जो ट्रांजिस्टर का बेस टर्मिनल है ये आपका कनेक्ट हो जाएगा कॉयल के दूसरे टर्मिनल के साथ वाया वन रेजिस्टर। एक रेजिस्टर लगा के हमने बेस के ऊपर सिग्नल दे दिया जो यहाँ से ट्रांसमिट होके आ रहा है, या फिर आप कह सकते हैं जो पावर ट्रांसमिट होके यहाँ पे आ रही है, रेजिस्टेंस लगा के हमने बेस के ऊपर एज ए सिग्नल दे दिया उसे। तो हमारे पास बचा कॉइल का जो सेंटर टैप टर्मिनल था और एमीटर टर्मिनल। अब जो हमारे पास एमीटर टर्मिनल है, एमीटर टर्मिनल कनेक्ट होगा बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ। तो ये हमारा नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट हो गया और जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है ये आपके कॉइल के सेंटर में कनेक्ट हो जाएगा इस तरीके से। इस तरीके से हमारा ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। पावर कनेक्ट करते ही इसमें से मैग्नेटिक फील्ड है वो इंड्यूस होना शुरू हो जाएगा और उसकी जो डायरेक्शन रहेगी वो ऐसी रहेगी जो हमने पहले भी डिस्कस किया था। इस तरीके से इसमें मैग्नेटिक फील्ड बनना शुरू हो जाएगा। ये हमारा ट्रांसमीटर बन गया, ये हमारा ट्रांसमीटर सेक्शन है और यहाँ पे हम अब रिसीवर सेक्शन बनाएंगे।
रिसीवर सेक्शन में हमें कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पावर ट्रांसमिशन यहाँ से हो गई, अब हमें यहाँ पे जस्ट रिसीव करनी है। तो उसके लिए जो ये रिसीवर कॉइल है, अगर आप इसके साथ एक डायरेक्ट एलईडी भी लगा देंगे तो भी चल जाएगी, बट एफिशिएंसी बेटर बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर कनेक्ट करता हूँ। ब्रिज रेक्टिफायर अगर हम यहाँ पे बनाएं तो मैं यहाँ पे ब्लॉक बना देता हूँ जस्ट एक। आप देख सकते हैं पुरानी वीडियोस में बहुत जगह पे ब्रिज रेक्टिफायर मैंने बनाया है और रेक्टिफायर्स के ऊपर एक अलग से वीडियो भी है, आप उसे देखेंगे तो रेक्टिफायर्स का आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो इस ब्लॉक में हम इसको कनेक्ट कर देते हैं और इसकी ये दो आउटपुट निकलेंगी, इससे अब ये रेक्टिफाई होकर प्योर डीसी आउटपुट हमें मिलेगी। तो इसको हम अपने लोड के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। फॉर सपोज अगर हमें एक एलईडी लगानी है तो हम एलईडी इसके साथ लगा सकते हैं, रजिस्टर लगा सकते हैं साथ में। ये हमने एलईडी लगा दी है, ये हमारा आ जाएगा ब्रिज रेक्टिफायर, बी आर से मैं नोट कर देता हूँ इसे। अब जब ये हमारी रिसीवर कॉइल इस कॉइल के कांटेक्ट में आएगी, अगर हम इसको थोड़ा सा फॉरवर्ड शिफ्ट करें तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे इंड्यूस हो रहा था वो इस कॉइल के कांटेक्ट में आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे जो पावर इस मैग्नेटिक फील्ड में थी वो यहाँ पे ट्रांसफ़र होने लग जाएगी और हमारी जो एलईडी है वो ग्लो करने लग जाएगी। इस तरीके से ये wireless power transmission system work करता है। तो चलिए इसको प्रैक्टिकली हम करके देखते हैं कि एक्चुअल में ऐसा होता है या फिर कुछ डिफरेंस होते हैं। और इस टर्मिनल के ऊपर पावर की मेजरमेंट हम करेंगे कि जिस वोल्टेज, जिस पावर की हम बैटरी यूज़ कर रहे हैं सेम पावर यहाँ पे हमें मिल रही है या फिर नहीं। तो चलिए प्रैक्टिकल शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मेरे पास यहाँ पे ये इनेमल कोटेड कॉपर वायर है जिसको हम यूज़ करेंगे हमारे इंडक्टर या फिर आप कह सकते हैं कॉइल्स बनाने के लिए। तो ये नॉर्मल कॉपर वायर नहीं है, इसके ऊपर कोटिंग है और ये इंसुलेटेड आप इसको बोल सकते हैं, ये इंसुलेटेड कॉपर वायर है। तो सबसे पहले तो चलिए इससे हम रिंग्स बना लेते हैं। जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि हमें दो कॉइल्स बनानी है, ट्रांसमीटर के लिए और रिसीवर के लिए। तो कॉइल्स बनाने के लिए मैं इस वायर को इस कवर के ऊपर रोल करूंगा। यहाँ पे मेरे पास एक सर्कुलर ऑब्जेक्ट है, आप कोई भी सर्कुलर ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं इसके आप कॉइल्स बनाने के लिए। तो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। मैं वायर्स को इसके आसपास लपेटूंगा और जितने हमें नंबर ऑफ़ कॉइल्स चाहिए वो मैं यहाँ पे बनाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ से मैं इसको होल्ड कर लेता हूँ और रोटेट करना स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे इसके मैं पहले 15 टर्न्स बनाऊँगा।
ये 15 टर्न्स पूरे होने के बाद यहाँ पे मैं एक लूप छोड़ूंगा। जैसा कि हमने डिसाइड किया था कि सेंटर टैप होगा ये कॉयल हमारा जो ट्रांसमीटर कॉयल है, तो उसके लिए यहाँ पे मैं एक लूप छोड़ देता हूँ। इतनी वायर आई थिंक बहुत है इसके लिए। तो दोबारा से अब 15 टर्न्स हम बनाएंगे। ये कंप्लीट हो गया हमारा। तो इस वायर को यहाँ से अभी हम कट कर लेते हैं। तो ये हमारा ट्रांसमीटर कॉयल की जो वाइंडिंग थी वो तैयार हो गई है। अब इसको यहाँ से निकालेंगे। इसको बड़े प्यार से आपको निकालना होगा ताकि ये वाइंडिंग खुले नहीं। तो इस तरीके से आप यहाँ से इसको निकाल सकते हैं और इसको होल्ड करने के लिए आप इसी वायर को इसके साथ ट्विस्ट कर सकते हैं। ऐसे ही आप दूसरे एंड से भी इसको होल्ड कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये कॉयल रेडी हो जाएगा। इस कॉयल को हम यहाँ पे अभी रख देते हैं और इसके बाद हमें एक रिसीवर कॉयल बनाना है, उसको हम स्टार्ट करेंगे। तो ये मेरा कंप्लीट हो गया है, इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। और अभी 30 टर्न्स का हमें एक रिसीवर कॉयल बनाना है, क्योंकि इसमें हमने 15 प्लस 15 30 टर्न्स रखे हैं, तो यहाँ पे भी मैं 30 टर्न्स रखूँगा। तो गाइस यहाँ पे 30 टर्न्स कंप्लीट हो गए हैं। मैं इसको यहाँ से कट कर देता हूँ और इस कॉयल को भी हम ऐसे ही निकालेंगे सेफली। इसको भी होल्ड करने के लिए इस वायर को हम यहाँ पे रैप कर देंगे। इस साइड से भी सेम। तो ये हमारे पास दो कॉइल्स रेडी हो गई हैं, एक हमारी ये ट्रांसमीटर कॉइल और ये रिसीवर कॉइल। इनको भी साइड पे रख देते हैं हम। इसके अलावा जो सर्किटरी हमें चाहिए थी, हमें एक ट्रांजिस्टर चाहिए, एन पी एन ट्रांजिस्टर है हमारे पास, और एक ये रजिस्टर है। यहाँ पे मैं एक 22 के का रजिस्टर यूज़ करूँगा। तो चलिए इन दोनों को अपनी पीसीबी के ऊपर सोल्डर कर लेते हैं, जैसी सर्किटरी हमें चाहिए उसके अकॉर्डिंगली।
कंपोनेंट्स को माउंट करना, पीसीबी के ऊपर सोल्डरिंग करना बहुत सारी वीडियोस में ऑलरेडी मैंने समझाया हुआ है, बताया हुआ है, तो आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं। प्रैक्टिकल सोल्डरिंग के ऊपर अलग से एक वीडियो अवेलेबल है, वो आप ज़रूर देखिएगा, जिसमें आपको पता चल जाएगा कि कौन से कंपोनेंट को किस तरीके से सोल्डर करते हैं और उनके कनेक्शंस कैसे बनाते हैं। तो मैं इस ट्रांजिस्टर को यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ और इसकी लेग्स को यहाँ पे फोल्ड कर देते हैं ताकि अपनी जगह से हिले नहीं। ये रजिस्टर इसके बेस के साथ कनेक्ट होना है, तो मैं इसको यहाँ पे इंसर्ट कर लेता हूँ और इसको भी फोल्ड कर देते हैं। अब हम इनको अपने सोल्डर की हेल्प से फिक्स करेंगे ताकि अपनी जगह पे फिक्स हो जाएं। उसके बाद इनके हम कनेक्शंस बनाएंगे जहाँ जहाँ पे इनको कनेक्ट होना है। तो हमारे कंपोनेंट्स हैं जो वो फिक्स हो गए हैं अपनी जगह के ऊपर। अब हमें इनके कनेक्शंस बनाने हैं। इसके कनेक्शंस तो बहुत कम हैं, आप इजीली बना सकते हैं जैसा हमने सर्किट डायग्राम में बनाया था। हमें पता है कि जो ये रेजिस्टेंस है ये बेस के साथ कनेक्ट होना है, इसका जो एमीटर होगा उसको हमने पावर सप्लाई के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करना है, कलेक्टर हमारा कॉइल के साथ कनेक्ट होगा। जैसे कि हमारे पास तीन कनेक्शंस आने हैं इस ट्रांजिस्टर से बाहर जो कि कॉइल के साथ कनेक्ट होने हैं। तो मैं इनको एक्सटेंड करके तीन ट्रैक्स यहाँ तक ले आऊँगा, तीन कनेक्शंस ओपन यहाँ पर ले आऊँगा ताकि हम इजीली कनेक्ट कर सकें। तो चलिए इनके मैं कनेक्शंस बना लेता हूँ। अगर आपको कनेक्शंस बनाना नहीं आता है तो how to make perfect solder tracks की एक वीडियो अवेलेबल है चैनल के ऊपर, उसको आप ज़रूर देखिएगा, आपको उससे बहुत हेल्प मिलेगी। तो मैं जल्दी से इसके कनेक्शंस बना लेता हूँ। तो गाइस कंप्लीट होने के बाद ये सर्किट कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ पे मैंने ट्रैक्स बना लिए हैं और कॉइल के जो तीन टर्मिनल्स कनेक्ट होने हैं उनके लिए मैंने ये तीन वायर्स निकाल ली हैं। बैटरी कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे मैंने ये टू पिन हेडर लगा लिया है, बिकॉज मेरे पास जो बैटरी है ये 4.8 वोल्ट की बैटरी है जो इस हेडर के साथ इजीली कनेक्ट हो सकती है। तो नेक्स्ट हमारा जो काम है, हमें इन तीन टर्मिनल्स के साथ कॉइल को कनेक्ट करना है जो हमारी ट्रांसमीटर कॉइल है। तो ट्रांसमीटर कॉइल को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले तो जो इसके एजेस हैं, किनारे हैं इस वायर के, इससे हमें इंसुलेशन को रिमूव करना होगा, क्योंकि इंसुलेशन के साथ हम सोल्डरिंग नहीं कर सकते। तो इंसुलेशन को रिमूव करने के लिए आप किसी भी ऑब्जेक्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर अगर मैं यूज़ करूँ तो इजी लाइटली आप हल्का हल्का स्क्रब करके इंसुलेशन को रिमूव कर सकते हैं। मेक श्योर आप इसके नीचे कोई हार्ड सरफेस रख लें जिससे आपको इंसुलेशन रिमूव करने में आसानी हो। जैसे ही ये इंसुलेशन रिमूव होगी आप देख सकते हैं इसके नीचे से शाइनिंग कॉपर आपको निकलता हुआ दिखाई देगा। ऐसे ही आपको जो तीनों टर्मिनल्स हैं इनमें से इंसुलेशन रिमूव करनी है ताकि इसके साथ हम अपनी वायर्स को सोल्डर कर सकें। तो चलिए जल्दी से इसको रिमूव कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं गाइस, मैंने तीनों टर्मिनल से यहाँ पे इंसुलेशन रिमूव कर दी गई है, जिससे अभी यहाँ पे हमें शाइनिंग कॉपर है जो इसका दिखाई दे रहा है। अभी हमें इन तीनों पॉइंट्स के साथ ये जो वायर्स है हमारी ये सोल्डर करके कनेक्ट करनी है। तो चलिए इन्हें जल्दी से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो तीनों टर्मिनल्स हैं इस कॉइल के इस पॉइंट के साथ कनेक्ट हो चुके हैं, यानी कि हमारी ये जो ट्रांसमीटर कॉइल है ये बिल्कुल रेडी है। अभी हमें एक इसी तरीके से रिसीवर सर्किट बनाना है। रिसीवर सर्किट बनाने के लिए मैं इस पीसीबी का इस्तेमाल करूँगा। यहाँ पे हमें एक रेक्टिफायर सर्किट बनाना है, तो उसके लिए ये चार डायोड्स मैं यूज़ करूँगा और उसके बाद हम एक एलईडी और रजिस्टर लगा के इस सर्किट को कंप्लीट करेंगे। तो जल्दी से इस सर्किट को भी बना लेते हैं। तो गाइज़ ये रिसीवर सर्किट भी हमारा रेडी हो गया है। तो इसमें मैंने दो वायर्स ऐसे निकाली हुई हैं जिसको हम रिसीवर कॉइल के साथ कनेक्ट कर देंगे। ये हमारी रिसीवर कॉइल है। इसके भी अगर आप एजेस देखें तो इसको भी हमने स्क्राइब करके कॉपर को कोटिंग, इनेमल कोटिंग से अलग कर दिया। अब इसके साथ इसको सोल्डर कर देते हैं और उसके बाद हम इसको चेक करेंगे कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। तो हमने इसे भी सोल्डर कर लिया है। हम देख सकते हैं हमारा ट्रांसमीटर और रिसीवर दोनों रेडी हैं। तो गाइस हमारे दोनों सर्किट्स रेडी हैं, तो चलिए इनकी टेस्टिंग कर लेते हैं कि ये प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं। मैं इस ट्रांसमीटर सर्किट को पावर देता हूँ। फाइव वोल्ट हम यहाँ से सप्लाई कर रहे हैं। मैंने इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया, ट्रांसमीटर को मैंने पावर दे दी। अब इस रिसीवर कॉइल को हम इसके पास लेके जाते हैं। आप देख सकते हैं इसके पास जाते ही जो एलईडी है वो फुल इंटेंसिटी के साथ ग्लो करने लग गई है। जैसे जैसे आप डिस्टेंस इंक्रीज़ करते हैं एलईडी की इंटेंसिटी कम होती जाती है। तो जैसे ही इसके पास जाएगी तो एलईडी की इंटेंसिटी इंक्रीज़ हो रही है, यानी कि जो हमारी पावर है वो वायरलेसली यहाँ से ट्रांसमिट हो रही है। आप इस डायरेक्शन से भी देख सकते हैं, जैसे जैसे ये क्लोज जाएगा एलईडी की इंटेंसिटी इंक्रीज़ हो रही है। अभी भी कोई फिजिकल कांटेक्ट नहीं है और एलईडी अपने फुल इंटेंसिटी के साथ ग्लो कर रही है। दूर ले जाते ही ये ऑफ हो गई। तो गाइस इस तरीके से सर्किट वर्क करता है। इस तरीके से आपकी जो पावर है वो वायरलेस ट्रांसमिट हो सकती है। गाइस यहाँ पे एक और असेंबली मैंने रेडी की हुई है आप लोगों के लिए दिखाने के लिए, जिसमें मैंने जो वायर का गेज है वो थोड़ा इंक्रीज़ किया हुआ है। यहाँ पे मैं 22 ए डब्ल्यू जी की वायर यूज़ कर रहा हूँ और इसमें मैंने कोई भी पीसीबी यूज़ नहीं की है। रेक्टिफायर को डायरेक्ट मैंने यहीं पे सोल्डर कर दिया है, साथ में रेजिस्टेंस लगा के एलईडी लगा दी है। और इस तरफ जो ट्रांजिस्टर लगना था हमारा B C five four seven N P N transistor है, उसको भी मैंने डायरेक्ट यहीं पे सोल्डर कर दिया है। तो चलिए इसको भी एक बार हम चला के देख लेते हैं। इसको मैं पावर से यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ।
ये कनेक्ट कर दिया। अब इसकी जो रिसीवर कॉइल है उसको इसके पास में लेके जाते हैं। देख सकते हैं एलईडी है जो ग्लो करने लग गई है और इसकी जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा बेटर आ रही है हमारे पास, यानी कि वायर की गेज अगर हम इंक्रीज़ करेंगे तो हमारी जो पावर की एफिशिएंसी है वो ज़्यादा अच्छी रहेगी, electromagnetic induction है वो थोड़ा ज़्यादा होगा। आप देख सकते हैं इससे बिल्कुल अच्छे से एलईडी हमारी ग्लो कर रही है। और जैसा कि आपको मैंने बोला था कि इसकी मैं आउटपुट वोल्टेज भी आपको चेक करवाऊंगा, तो वो भी लेट्स सी चेक कर लेते हैं, बिकॉज जो आपके वायरलेस मोबाइल चार्जर्स होते हैं वो भी इसी प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड होते हैं, वो भी इसी तरीके से बनते हैं। तो अगर आपको इससे चार्जर बनाना हो तो चार्जर भी बना सकते हैं। तो वो चार्जर कैसे वर्क करेगा, कितनी वोल्टेज आपको आउटपुट पे देगा, वो चेक करने के लिए हम इसकी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। उससे पहले मैं एक ए फोर साइज़ का पेपर है, इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। फोर लेयर्स हैं इस पेपर की, अगर आप देखेंगे इसको one two three and four, four layers में इस पेपर को मैंने फोल्ड किया है। इसको हम इसके ऊपर रख देते हैं बिकॉज जो वायरलेस चार्जेस होते हैं उनकी कॉइल्स आपको दिखाई नहीं दे रही होती हैं, इसके ऊपर कवर होता है। तो अगर अब इसके ऊपर मैं इसको पास लेके जाऊं, देख सकते हैं एलईडी अभी भी आपकी ग्लो कर रही है। तो इसकी आउटपुट वोल्टेज प्रॉपर चेक करने के लिए हम इस एलईडी को यहाँ से हटा देते हैं और इसके बाद मल्टीमीटर से हम इसकी वोल्टेज चेक करेंगे। तो गाइस यहाँ पे मैंने इस पेपर को फोल्ड करके इसमें रख दिया है और जो रिसीवर कॉइल है उसको इसके ऊपर रख दिया है। यहाँ पे मेरे पास मल्टीमीटर है जिसको मैंने 20 वोल्ट डीसी के ऊपर सेट किया हुआ है। ट्रांसमीटर कॉइल को पावर हमारी जो मिल रही है वो 5 वोल्ट की बैटरी से मिल रही है। यहाँ पे मैंने एलईडी को डिस्कनेक्ट कर दिया है। तो मल्टीमीटर से इसकी वोल्टेज चेक कर लेते हैं कितनी आ रही है हमारे पास। इस मल्टीमीटर की प्रॉप्स को मैंने एक्सटेंड किया हुआ है इस क्लिप के साथ। यहाँ पे मैं इसको कनेक्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं 5 वोल्ट की हमने बैटरी कनेक्ट करी है और आउटपुट के ऊपर हमें 5.76 यानी कि थोड़ा बूस्ट होके वोल्टेज मिल रही है। जैसे कि हमने कॉइल को बिल्कुल इसके साथ में टच किया हुआ है। अगर हम कॉइल को ऊपर डिस्टेंस इंक्रीज़ करेंगे तो ये वोल्टेज कम होती जाएगी। आप देख सकते हैं इतने डिस्टेंस के आ-, आने के बाद भी यहाँ पे पावर हमें मिल रही है। यहाँ पे भी आपके पास 0.5 वोल्ट अवेलेबल है इतने डिस्टेंस के बाद। इसको वापस लेके जाते हैं तो वोल्टेज इंक्रीज़ होने लग गई है, यानी कि जो हमारी एनर्जी है वो वायरलेसली ट्रांसफ़र हो रही है और बहुत अच्छे से हो रही है। तो गाइस देख सकते हैं किस तरीके से आपके वायरलेस चार्जर वर्क करते हैं और आप खुद से भी अपने लिए एक wireless charger बना सकते हैं।
तो आज के लिए गाइस इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो जल्दी से इसको शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अब आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में आप लिख के ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले हफ्ते एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए कीप सपोर्टिंग। Thank you.